देखे बिल का इस सच हम लोगों ने पोच किया है और बिल लाने के पीछे भारतिय जनता पार्टी के मनसा ठीक नहीं है भारतिय जनता पार्टी इस देश में केवल जमीन हर्पो जमीन बनाओ का कारोबार पूरे देश में कर रही है और इस से एक तरह से जो हमारे कांसिट्यूशन में है मुला दिखार है फंडामेंटल राइट से समिधान के आर्टिल 25 देखिए 26 देखिए तो उनके जो प्रॉविजन्स है उनके जो समिधान में जो विवस्ता है उसके खिलाप ये बिल है और पूरी तरह से हमारे देश में जो समिधान है बाबा साथ धीमराओ अमेदकर का जिसमें फंडामेंटल राइट दिया है आर्टिल 16 में तो उसका पूरी तरह से उलंगन है और इससे साब कहा जा सकता है कि भारते जन्ता पार्टी के लोगों की मंसा ठीम नहीं है जमीन हर्पनों का काम है और इस देश में आपस दारी और भाई चारा जो बना है जंगा जमुनी जो संस्कित है उसको बिगालना चाहती है जेपीसी के तो गठन हो गया इसमें ओ ठीक है जठन तो हो गया गठन में आएगा बात लेकिन मंसा जो है अभी तो आएगा ना पूरा तो उसके बाद सब बताय जाएगा जटन हुआ सारा चल्चा होगी उसका रिक्मेंडेशन आएगा वो सब आएगा सर आयोध्या में आपको लगता कि वक्व बोट के जमीन की कुछ ऐसी विवादस पद जमीने हैं अब देखिए ऐसा है अब पर्टिकुलर जन्पदों की बात तो अभी नहीं कहा जा सकता देखा जाएगा तो तमाम जगा की जमीनों का बात कोगा लेकिन जो आग बिल आया ह तो जगा की जगा थे और जो एक जगा है यह मैं बिल तो पूरा देख के लिए लाया गया सरकार दरसल सरकार का चाल चरीत्र चहरा बहुत अलग अलग है सरकार कहती कुछ है करती कुछ है उसका एक सूत्री कारेकरम दुरुवी करण है, वो चाहती है कि इस बिल के बहाने वो समाज में दुरुवी करण करे, बटवारा करे दान की वक्फ का मतलब होता है दान, दान की गई जमीनों की सरकारी लूट की जो कोशिश है उसको आज विपक्ष ने कमजोर कर दिया, उसे विफल कर दिया, तो इस बात के लिए हम विपक्ष को बढ़ाई है इस बात के लिए और ये विपक्ष की एक जुटता का परेड़ाम है मुझे लगता है कि NDA के अंदर खाने से जो आवाज उठी, उसने सरकार को और मजबूर किया इस पर बात करने के लिए और अंततो गत्वा, मैं इसे जीत ही मानूंगा